नमस्कार कोविलेंट पार्ट 6 इसमें हम बात कर रहे हैं SP3 संक्रण की SP3 हाइवड़ाइशंक SP3 के नीचे box में आप देख पा रहे हैं इसमें एक S orbital लिया है और तीन हमने लिया है P orbital PX, PY और PZ चारों आपस में वही काम करते हैं कुम सा पहला M और दूसरा R यानि पहला mixing और फिर दूसरा resuffling तो mixing और resuffling के बाद मैं यह हमारे को चार नए hybrid orbitals देते हैं जो की एक दूसरे से डाइग्राम में आप देख पा रहे हैं इसको मैं और बड़ा कर देता हूँ आप देखी यह डाइग्राम में SP3 hybrid orbitals है और इनके बीच के जो bound angle है वो होता है 109 degree 28 minute और यह इनका orientation किसको कार का होता है और यह होता है चत्यूसपल की है टेट्राइड तो टेट्राइडल और इंटेशन और SP3 hybrid orbitals इसके examples जो है हमने दिया है पहला example है CH4 मेथेन का example जो box के अंदर आप देख पा रहे हैं कि एक carbon यह 4 SP3 hybrid orbitals है और 4 SP3 hybrid orbitals जिनके चोट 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 लोग आपको साइड में नज़रा रहे है इनसे चार hydrogen के S orbital सहीप्स होता है और 109 degree 28 minute अंगल बरकरार रखते हुए CH4 का tetra hetral structure अब देखिया box में एंगल दिया हुआ 109 degree 28 minute और इसका structural diagram बना हुआ है balls के द्वारा उसमें दिया हुआ है 109 degree point 109.5 degree यही अंतर मैंने पिछली slide में आपको हाथ से लिखा हुआ मैंने आपको बताया था कि यह तो लिखिया आप 109 degree 28 minute या फिर लिखिया 109.5 degree नए कि 109.5 minute लिख देंगे तो गलत हो जाएगा और 109.28 degree लिख देंगे तो गलत हो जाएगा ठीक है यह CH4 का example CH4 के बाद में आप example देख पाएंगे अमोनिया का अमोनिया में आप देख रहे हैं बोक्स के अंदर यह यह आप देख रहे हैं तो दो पी ओर्बिटल्स हैं जिसमें तीन इलेक्ट्रोंस है और 2S के अंदर दो इलेक्ट्रोंस है यानि नाइट्रोजन का के पास में एक लोन पे रोग इलेक्ट्रों उपस्कित है ठीक है इससे हमें अगले step में आप देखें राइट हैं तो चार हमें SP3 hybrid orbitals मिलते हैं जिनमें एक लोन पे रोग इलेक्ट्रों सिच्वेटेड है और तीन अनपेड़ी इलेक्ट्रों सिच्वेटेड अब आप देखें आपके एक एक लोन पे रोग इलेक्ट्रों सिच्वेटेड है अब नीचे आप आजाएं तीसरा डाइग्राम लेफ एंड सा सब्सक्राइब और चूथा जिसका है उसके अंदर एक लोन पेर ऑफ इलेक्ट्रों पड़ा रहता है जो की खाली हम यहां पे शो कर पा रहे हैं अधर्वाइस यह लोन पेर किसे कहेंगे एकागी एलेक्ट्रों नहीं लेता और जब हम इनाइट पेर की बात करेंगे वहां यह भी चाता करेंगे इनर्ट पेर किसे कहता है वो भी सामनने ट्या फाग नहीं लेता लेकिन वहां थे हम कहते हैं वह भाग लें नहीं सकता रोज से artists कि यहां पर यहां पर इसका फोर कि आगले की रहा नेवेल रहे हैं ब्यूहरा भी के ऊअरे यही कुछ से उच्छराइब हमें कि घृडप्र को शोग करेंगे ईसका कि आपला एक्जामपल है SP3 hybridization का ही H2, H2O में आप देखेंगे किसे nitrogen के अंदर एक lone pair था, H2O में oxygen का जब आप देखेंगे ground state, तो इसका configuration होता है 2S2, 2P4, यानि S में भी 2 electron हैं, और P में 4 electron हैं, उनमें से 1 pair के उप में हैं, और 2 unfair electron हैं, जब इनमें हम संकरन करवाते हैं, ठीक है SP3 संकरन जब करवाते हैं, तो हमें 4 SP3 hybrid orbitals मिलता हैं, जिनमें से 2 के पास unfair electrons होता हैं, और 2 orbitals में 2 lone pair of electron होता हैं, अब आप नीचे left hand side वाली diagram में देखें, तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, orbital relation H2, तो यहाँ पर oxygen का बीच में oxygen है, और इसके 2 hybrid orbitals से, 2 SP3 hybrid orbitals से तो संकरन होते हैं कौन, तो hydrogen atom और 2 lone pair of electron systems में पढ़े रहते हैं, इस कारण से इसका जो bond angle है, वो घट करके कितना हो जाता है, वो घट करके हो जाता है, यहाँ आपर दे रहा है, हमने 104.5 degree हैं, लगबग 105 degree के आसपाद, और safe हो जाता है इसका कैसा, ultra V मान लें, या आप इसको बोल दे bent से, ठीक है, इसी प्रकार से, पहले जो ammonia था, CH4 के अंदर bond angle था, 109 degree, 28 minute, ammonia के अंदर, इसका जो shape है, कैसा हो जाता है, shape हो जाता है इसका, pyramidal, और इसका जो bond angle है, वो कितना हो जाता है, वो हो जाता है, 107 degree, यानि start कहाता हमने 109 degree, 109 degree, 18 minute, एक lone pair की विज़े से, एक कम हो करक इसके बाद में, एक और lone pair आ गया, दो lone pair हो आगे, तो यह हो गया, लगबग 105 degree, या 104.5 degree, shape बिगड करके इसका कैसा हो गया, वी shape या band shape, और अगला जो एक्जाम्पल है, वो है इसका H है, इसका है, जिसमें fluorine का विन्या साथ देख पा रहे है, 2S2, 2P5 होता है, यानि इसक है, इसके hybrid orbital से, हाई-डोजन सेंग्ट हो करके बनाएगा sigma mode, तो इसका safe होगा linear, और linear safe होने के वज़े से, इसका bond angle कितना हो जाता है, इसका bond angle हो जाता है, 110C degree, यह बात की हमने किसकी, HB3 hybridization की, और इसके बाद में, अगले वीडियो में हम बात करेंगे, DSP2 hybridization, आज़से,